हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं महिलाओं पर बढ़ रहें अत्याचारों और लड़ खड़ाएं कानून विवस्ता की साथ कॉलेट स्टुडेंट की आवास को दबाने की विरोत में अखिल भारति विद्धारती परिशत की चात्रों ने बाड में जिला मुख्याले पर कलेक्टरेट कारेले की बाहर संकेतिक रूप से धर्ना प्रदर्शन किया इस दोरान चात्राओं ने गयलोद सरकार के खिलाफ जम कर जुपानी हमला बोला ABBP के छात्राओं ने गैलोग सरकार के खिलाफ किया प्रदर्शन इसके बाद ABBP के छात्र छात्राएं जिला कलेक्टर को राज़पाल के नाम ग्यापन देने पहुची इस दौरान पुलिस और छात्र छात्राओं के बीच धक्का मुक्की भी हुई जिस पर छात्राओं ने पुलिस प्रिशासन के खिलाफ जमकर नारिबाजी की बहीं मौके पर पहुचे अधिकारियों ने छात्रों से समझारिश कर मामले को शांत करवाया एबी विपे के जिला से योजग भौम सिंग सुंदरा ने बताया कि प्रदेश की लचर कानून विवस्ता के चलते लगातार आपरादि घटनाओं और दुश कर्मक की घटनाओं में इजाफा हो रहा है जिससे कानून विवस्ता के साथ महिला सुरक्षा में गैलोट सरकार पूरी तरह विपल है साथ ही विश्व विद्याले के विद्यारतियों का राज सरकार का आरोप है कि गैलोट सरकार महा विद्याले में अपने हकों के लिए प्रदर्शन कर रहे विद्यारतियों की आवास दबाने का प्रयास कर रही है जो लोक्तंत्रिक विवस्ताओं के साथ खिलबाड है गुहार प्रांति शहर छात्रा प्रमुक्त भारतिय महीश्वरी ने बताया कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दौरान पुलिस और आरेसी बलने छात्र छात्राओं के साथ धक्का मुक्य की वहीं शात्राओं के लिए कोई महीला पुलिस कर्मी भी यहां निजर नहीं आए इस बात को लेकर शात्राओं में खासा आकरोश है इसके साथ ही एवी वीपी का गैलोज सरकार पर आरोप है कि कॉलिज में विद्यारतियों को मिलने वाली शात्र वृत्तिय बंद से विद्यारतियों में राज सरकार के प्रतीब भयंकर रोश है जागरुख टिवी के लिए बाढ़ में से ठाकर राम इगबाल के रिपोर्ट